रज़त के साथ आर्थी करने सी सवी ने किया इनकार सही हुई इमोशनल इशा ने कही वैजु की मांग भनने की बात घर में मचा बड़ा तमाश्चा जोई हाँ दरहसल हम बात कर रहे हैं स्ट्रापलर शोगुम है किसी के प्यार में की जिसका आने वाला एपिसोड काफी देखेंगे किस तरीके से ठकर परिवार में गनपत्ति पपा की मूर्ती की अस्थापना की जाती है और सभी लोग बेहत खुश नजर आते हैं एककर के सभी लोग जोड़े में आर्थी करते वे दिखाई पड़ते हैं और अब जैसे ही बारी रज़त और सभी की आती है सभी सभी को गोद में उठा कर पीछे हट जाती है ऐसे में रज़त अकेला पर जाता है और सभी सारी बाते समझ जाती है जहां पर सभी तुरन्थ ही सभी के गोँष से नीचे उतर कर गनपत्ति पपा के मूसक के कानों में ये बोलने लग जाती है कि भगवान किसी भी तरीके से म प्यार होते वे भी नजर आते हैं. तो भी दूसरी और ईशा वैज़ो को रोकती है और कहने लग जाती है कि वैज़ो एक सुहागन है और उसे इस तरीके से आरती नहीं करना चाहिए पहले अपनी मांग भर लेनी चाहिए जहांपर वैज़ो अपनी मांग भरनने लगजाती है और कहीं न कहीं सच बताने का सोचने लगजाती है तो वहीं पर दूसरी तरफ एक तस्वीर सामने आती है जिससे ये खुलासा हो जाता है कि रोहन कट्नाप हो चुका है और ऐसे बीड़ा फिर से ठककर परिवार में पूरी तरीके से तमाशा पसरते वे नज़र आ रहा है पहल तो इस पर क्या है आपकी राए हमें कॉमेंट के जरीए जरूर बताएं साथ ये ऐसे खबरों के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें